नमस्क्राइब दोस्तों स्वाइगत आपका मेरी चैनल पर और मेरी चैनल का नाम है वर्षा बीटी के एर दुए करते ही हूँ आप सब अच्छे होंगे दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरस्टिंग होने जा रही है बहुत ज्यादा अमेजिंग भी है और बह बटने इसे प्रेस कर दीजेगा ताकि आपसे भी निए वीडियो मिसना हो तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आज की वीडियो किस बारे में है अक्सल आपने देखा होगा दोस्तों कि हमें बिजली की चीज़ों को साफ करने में बहुत मशक्त करने पड़ती है बहुत आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने चाहरे हूं आज की वीडियो बहुत जादा है उन सभी हाउसवाइज के लिए जो काफी मुश्किल लगती है उन्हें सफाई करना कि हमें कैसे हम साफ करें कैसे मैनेज करें क्यूंकि काफी बार ऐसा होता है कि इतनी सारे चीज़ चमका सकते हैं तो चली फ्रेंट फेक लेते हैं और आज जो मैं आपको एक चीज दिखाने जा रही हूं जो प्रोड़क्ट दिखाने जा रही हूं यह प्रोड़क्ट आपको ओनलाइन भी मिल जाएगा और नॉर्मल मार्केट में भी बिल जाएगा इसली और अगर मुझे लिंक मिलता है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक प्रवाइट कर दूगी तो प्लीज काईस डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बर चेक जबूर कर लीजेगा तो चली फ्रेंट देख लड़े हैं यहां पर मैं सबसे पहले बात करने जा रही हूं फ्लो जो भी गजट्स अगर आया चीज़े हैं वो साफ करकर दिखाने वाली हूं उन सभी चीज़ों को तो बहुत पसंद आईगी आपको आज की वीडियो एक तो यह वाला प्रोड़क्ट है कि आप यह यूज कर सकते हो अगर आपके पास यह नहीं है तो आप यह चोट इसी क्य मिल जाएगा और ओनलाइन भी मिल जाएगा तो यह भी आप यूज कर सकते हो क्लीनिंग में और मैं क्या करती हूं कि जब भी मुझे साफ करनी होती है तो मैं हमेशा यह बड़ी बॉटल मंगा लेती हूं इससे मेरा नेल बेंट भी रिमूव हो जाता है और और सारी चीज़ और वैसे अगर आप डिस्काउंट में मिल जाती है तो आपको शायद हो सकता है 140 रूपीज या 130 रूपीज के प्राइज में आपको इसली मिल जाएगी और यह बोटल आपको कहां से मिलेगी मैं आपको बता देती हूं यह किसी भी फरनीचर शॉप से मिल जाएगी आपको या फिर पेंट की जो दुगान होती है इसली पेंट से गरागी तो वहां पर भी आपको इसली मिल जाएगी और वहां से भी आप पर चेस कर सकते हैं और एक बोटल आपकी काफरी टाइम तक चल जाती है क्योंकि वन टाइम अगर आप बिचली की चीज़ों को साफ कर लेते ह हैं तो 20-25 दिन अराम से सफाई के निकल जाते हैं जी हां और महिने में आप एक दो बार से सफाई कर सकते हैं बहुत इसली साफ हो जाएंगे और अच्छे से क्लीन हो जाएंगे चमकते हो रहेंगे काफी टाइम तक तो यह वोटल आपकी अच्छी खासी 2-3 महीने तक अराम होगा है इस तरह से आप निकाल सकते हो यह में कोटन ले रही हूं और यह देखिए आपको होल नजर आ रहा होगा तो मैं इसे थोड़ा सा इसके ओपर डाल लूँगी यह देखिए और आपने इसे तुरंत ही बंद कर देना है खुला नहीं चोड़ना है नहीं तो यह हल्प से और आपको ज्यादा रगणने की या मतलब ज्यादा वह ज्यादा इसे करने की जुरत नहीं है हल्के हाथों से भी करेंगे ना तो देखिए कितने अच्छे से साफ हो गया है इस कितना चमक गया है यह देखिए और यहां से आप इसमें और इसमें फर्क भी देख सक तो यह देखिए यह देखिए demo भी मैंने आपको गरखर दिखा दिया है कि कितना eezly आप इससे साफ कर सकते हो इसी तरीके से मैं और भी साफ कर लूँगी एक बार और लूँगी और इसके बाद मैं इसे तो थोड़ा सा दिखरा है इससे भी साफ कर लेती हूं यह देखिए friends, आप देख सकते हो पहले कैसे नजर आ रहे थे और अब भी कैसे नजर आ रहे हैं, देखे मैंने उपर से भी साफ कर दी हैं, तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से चमक रही हैं यहें, और अब मैं आपको second चीज भी साफ करकर दिखा देती हूं, इसके help से आ यह देखिए कितने अच्छे से चमक गया है यह देखिए और यहां पर मैं फिर से थोड़ा सा नेल दिनर ले रही हूं और इसके फ्रेंट्स में यह फॉन आपको क्लीन करकर दिखाने जा रही हो जिया इसके यह अपने मोबाइल को भी क्लीन कर सकते हो यह देखिए इतनी भी स्क्रेच वगारा होते हैं फोन पर यह घी की काफी बारा हाथ लगे होते चिकनाई वाले गंदे हाथ लगे होते तो वह सफ हो जाएंगी यह देखिए इसके बाद आप सूखे कपड़े से साफ कर दीजे आप देखिए अप देख सकते हो फ्रेंट्स कितने अच्छे से साफ हो गया है नेक्स्ट दोस्तों मैं आपको साफ करकर दिखाने जा रही हूं चीज यह आप देख सकते हो यह है यह राज क देखिए थोड़ा सही साफ करने में आपको कितना फरक नजर आ रहा होगा यह देखिए यह देखिए दोस्तों कितने अच्छे से साफ हो गया है पहले और आप में आफ फरक देख सकते हो यह देखिए उपर भी जो दाग पड़े हो थे हलके फुल के वो भी मैंने साफ कर द यह है आप देख सकते हो दोस्तों कि यह देखिए है इसे थोड़ा सा अंदर से साफ कर लेती हूं आप देख सकते हो गाइस कितने मतलब मैल निकला है इसमें से कितनी डर्ट निकली है यह देखिए आप देख सकते हैं कितने अच्छे से साफ हो गया है बस मैं इसके पर थोड़ा सा एक साफ कपड़े से साफ कर दूंगी थोड़ा सा पानी डालकर उसके बाद यह आपको थोड़ा से दाग नजर आ रहे है यह जो इसी कहीं दाग है वो निकल जाएंगे अच्छे अच्छी तो सामने से सारा साफ हो गया दा लेकिन इसका कभर यहां साइडों से साफ नहीं हुआ लगा तो चलिए आपको वो भी जा देखिए हैं शबसे पहले आपने इसके जो यह दकन है इस तरीके से सका हब जो आम ठीजिए इसके बाद आपने इस कप्ड़े को गीर कर नहीं थोड़ा सा, और साफ कपड़े करना है क्योंकि गंदे से घरेंगे तो और जादा गंदा हो जाएगा, इसलिए साफ कपड़ा लीजिए, ये देखिए मैं आपको एक हाथ से करकर दिखार है हूँ, डैमो जो दिखार है ये देखिए, मैंने गीला कपड़ा लेकर इसके बीच में फसा दिया था और इसे थोड़ा सा इस तरीके से कर लीजी हिला कर तो यह देखिए कितने अच्छे से यह साफ हो गया है यह निकल जाएगा डॉंट वरी यह देखिए कितने अच्छे से इसकी जो भारीकी में मिट्टी फसी हुई थी वो भी निकल गई है यह भी बहुत अच्छे ट्रीक है गाईस इस तरीके से भी आप अपने हैस्बेंड को खुश कर सकते हैं उनका हेलमेट साफ करकर तो यह देखिए और पहले से कितना जाधा साफ लग रहा है कितने अच्छे से चमक गया है और फ्रेंड्स अब मैं आपको यह शीशा भी साफ करकर दिखा देती हूँ कि इससे आप अपने बाथरूम का जो मिरर में गार रहा होता है यह कहीं का भी मिरर होता है वो भी आप इसली साफ कर सकते हो तो चलिए कैसे कर लेते हैं साफ अकसर आपने देखा होगा पानी के जिदी दाग होता है ना शुडाने काफी मुश्किल हो जाते हैं तो मैं इसे नेल रिमोवर के हल्प से अपको साफ कर लूँगी यह देखिए हों किहाँ से आपको साफ यहां पर आपको दाग नज़र आ रहे हैं कि अभी तिक में वहाँ पर किया लीजी यह साफ हो जाएगा यह देखें दोस्तों कितने अच्छे से मेर जो है वह साफ हो चुका है उमीद करती हूं आपको यह वाला ट्रेक पर पसंद आया होगा और अक्सर आपने देखा होगा दोस्तों कि फर्श पर जब भी नेल पेंट गिर जाती है न कैसे साफ करना थो गई है वो भीया तो मैंने इसे आज ही मतलब लगवा लिया है और मैंने यह क्यों खरीद है मैं आपको बता देती हूं एक्शली आप जानते ही है कि बच्चों के आजकल जो गुरूप होते हैं स्कूल में वर्टसप बने होते हैं उनमें उनका हमवर्क जो है वो डेली आता आता है कि पीजर लुक हो यह कुछ इस तरह से दिखता है देखे Ciao C然后 यह मैंने रिलाइन जोर से परचेस किया है तो वहां से मेने इसे परचेस किया अगर आप इसका री किश थारिभी यह चाहते हैं तो मुझे क्रूप पताएगा मैं िसका रिदिश्प हैं अपके शेयर कर कर दीजिएगा कमेट करके जुरू पताइएगा दोस्तों कि आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक इंस्ट्रक्राम और टिक टोक पर भी तो चली फ्रेंट्स मैं मिलती हूं और भी अमेजिंग सी वीडियो के साथ तब तक के बाइब लगी बाइब टेकियर